Hello guys, welcome to back my YouTube channel. और आज हम बात करेंगे एल सॉरी तेरा टेरा क्लासिक एंड यहाँ पे उस टोकन की बात करेंगे टेरा का जो फर्स्ट में ustc था, जो स्टेबल कॉइन था, और आज उसकी जो प्राइस है तीन रुपये के आसपास हुई है। ठीक है, उसकी जो इस कॉइन की हम कंपेयर करेंगे ट्रोन के साथ, और ट्रोन में आप जानते हैं कि जो ज़्यादा फ्लैक्चुएशन नहीं होने के कारण वो ज़्यादातर स्टेबल होता है। अगर मार्केट हुआ है एक वेव में अगर गिरता है तो ट्रोन भी अच्छी तरह से गिरता है, परंतु ट्रोन को वापस उस पोजीशन पे जाने के लिए उसमें काफ़ी टाइम यहाँ पे लगता है। अगर उसके कंपेयर में अगर बात करते हैं ustc की, तो इसमें आप अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो प्लीज़ करके वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए आपके अपने यूट्यूब चैनल को। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर बात करते हैं टेरा क्लासिक की, तो टेरा क्लासिक की जो टोटल जो सप्लाई है लगभग 9.81 बिलियन की ustc की। यहाँ पे अगर बात करते हैं कॉइन मार्केट कैप की रैंकिंग की, तो यहाँ पे टॉप 100 के अंदर है। इसके अलावा ये लगभग मान के चलिए पाँच से छः ब्लॉकचेन के ऊपर ये वर्क कर रहा है। और यहाँ पे अगर मार्केट की बात करते हैं तो यहाँ पे सभी एक्सचेंज के ऊपर ऑलमोस्ट यहाँ पे लिस्टेड है। अगर इसके कंपेयर में बात करते हैं हम ट्रोन की, तो दोस्तों इसके कंपेयर में अगर बात करते हैं ट्रोन की, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं लगभग लगभग कॉइन मार्केट कैप के ऊपर ये है रैंकिंग के ऊपर चौदह, और हाल की जो इसकी प्राइस है पाँच रुपये के आसपास। और अगर टेरा क्लासिक की बात करते हैं तो यहाँ पे तीन रुपये के आसपास। सो दोस्तों अगर यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि इसकी जो टोटल सप्लाई है वो लगभग 92 बिलियन की, और यहाँ पे टेरा क्लासिक की अगर बात करते हैं तो 9.81 बिलियन की, और यहाँ पे ऑलमोस्ट इससे टेरा क्लासिक यानी कि ustc से लगभग लगभग 10 गुना ज़्यादा इसकी सप्लाई है। ठीक है, सप्लाई की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे दो ब्लॉकचेन के ऊपर ऑलरेडी ये बना है, जिसमें ट्रोन की ब्लॉकचेन के ऊपर ऑलमोस्ट इसने यहाँ से हटा लिया गया है, यहाँ से इसको जीरो किया है, और ये पूरी पूरी प्रॉपरली जो ब्लॉकचेन इसकी चल रही है बीएनबी स्मार्ट चेन की ब्लॉकचेन के ऊपर ये वर्क कर रहा है। सो दोस्तों अगर दोनों की अगर कंपेयर की बात करते तो ये मैं तो यही कहूँगा भाई, अगर आपको यहाँ पे लास्ट सेवन डे या फिर वन मंथ की हम हिस्ट्री देखते हैं ट्रोन की, तो चार रुपये से लगा के ये चल रहा था चार पॉइंट सेवेंटी सिक्स पैसे से लगा के ये चल रहा है, लगभग इसमें फ्लक्चुएशन आया था पचास पैसे के आसपास। ठीक है, पचास पैसे से वापस इसमें फ्लक्चुएशन आया, ये वापस नीचे आया तीस पैसे के आसपास, वापस गया तीस पैसे के आसपास। अगर हम बात करते हैं टेरा क्लासिक की, तो यहाँ पे हम चेक करेंगे ओरियो लास्ट सात दिन का, तो यहाँ पे इसका जो फ्लैक्चुएशन है काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा है, ठीक है। चार रुपये से हाल में आया था तीन रुपये, वापस चला गया साढ़े तीन रुपये, वापस आ गया अभी दो रुपये पचासी पैसे, उसके अलावा वापस चला गया ये तीन रुपये बयालीस पैसे। यानी कि अगर फ्लैक्चुएशन की बात करते हैं तो ये ट्रोन से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पंप और डंप यहाँ पे हो रहा है। अगर आपका पैसा यहाँ पे ट्रोन के अंदर इन्वेस्टमेंट है तो मैं तो यही कहूँगा भाई अगर ट्रोन के अंदर है तो काफ़ी ज़्यादा, तो आप इसमें से ustc में अगर आप यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे हो सकता है। यहाँ पे अगर देख सकते हैं काफ़ी मार्केट स्टेबल रहने के बाद में वन मंथ के अंदर दो रुपये बयालीस पैसे से वो हो गया था लगभग पाँच रुपये के आसपास, ठीक है। तो ये आप चेक कर सकते हैं ऑलमोस्ट यहाँ पे टू एक्स का प्रॉफिट दिया, वापस ये आया था दो रुपये नब्बे पैसे और हाल में चल रहा है ये तीन रुपये सोलह पैसे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे फ्लैक्चुएशन आ रहा है। लास्ट थ्री मंथ की अगर हिस्ट्री चेक करते हैं तो ये आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं काफ़ी हद तक यहाँ पे लोगों को पाँच पाँच गुना यहाँ पे प्रॉफिट ऑलरेडी ये दे चुका है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर वन मंथ की हिस्ट्री हम चेक करते हैं तो यहाँ पे कुछ भी नहीं है, दस बीस पैसे का प्रॉफिट है। और यहाँ पे अगर इसको टोटल सप्लाई की बात करते हैं तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सप्लाई हो चुकी है, 92.30 मिलियन की यहाँ पे सप्लाई है टोटल। और टेरा क्लासिक की अगर बात करते हैं तो 9.81 मिलियन की, यानी कि बिलियन की, यानी कि उससे ऑलमोस्ट अगर 10 गुना सप्लाई ट्रोन की ज़्यादा है, 10 गुना इसकी कम है। तो आने वाले ये टेरा क्लासिक जो ustc, ustc coin है वो आने वाले दिनों में आपको वापस 20 से 30 रुपये या फिर 50 पैसे वापस इसकी रैली आप 50 पैसे या फिर एक रुपये, सॉरी दोस्तों, पचास रुपये या फिर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास इसको आप देख सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों, धन्यवाद।